रेगुलर ट्रायंगुलर पिरामिड है जिसको दो प्लेन से कट किया गया है पैरेलल टू इट्स बेस, और, अ, प्लेन क्या है, ट्राइसेक्ट कर रहा है पिरामिड के अल्टीट्यूड को। तो टॉप वॉल्यूम और मिडिल का है। देखिए इतना स्टैंडर्ड सवाल है कि इसका आंसर वन सेवन नाइनटीन होता है। कोन के केस में ये सवाल बहुत बार एसएससी ने पूछा हुआ है और मैं आपको समझा देता हूँ कोन के केस में, क्योंकि कोन और पिरामिड जब इस तरह से काटा जाएगा और वॉल्यूम की बात की जाएगी तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि क्या होता है कोन का वॉल्यूम सर? कोन का वॉल्यूम होता है बेस एरिया इंटू हाइट पे डिपेंडेंट। वन बाई थ्री होता है, बट रेशियो निकालोगे तो वन बाई थ्री का कोई रोल ही नहीं है। बेस एरिया इंटू हाइट की बात होती है। तो जब हम यहाँ डिफरेंट डिफरेंट कोन्स की बात करेंगे या फिर डिफरेंट डिफरेंट जैसे ट्रायंगुलर बेस है तो ट्रायंगुलर बेसिस की बात करेंगे, तो base area into height component ही उसको डिसाइड कर रहा है कि भैया किस रेशियो में ये डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है। तो आप जरा ध्यान से देखो कैसे होता है, मैं आपको केस समझा देता हूँ। अगर आप कोन वाला केस समझ जाओगे तो सेम केस यहाँ भी आएगा, क्योंकि यहाँ भी बेस एरिया इंटू हाइट वाला कंपोनेंट ही है। अब देखिए इसको अगर तीन पार्ट में आप ट्राइसेक्ट करते हो तो कुछ इस तरह से ट्राइसेक्शन होता है, और आप सबसे छोटे वाले को ना वन मान लो, उसका रेडियस भी वन मान लो, हाइट भी वन मान लो, वन वन हुआ तो ये जो होगा ये टू टू हो जाएगा, और ये जो होगा पूरा का पूरा ये थ्री थ्री हो जाता है, ठीक है। तो आप जब वॉल्यूम लिखने जाते हो तो टॉप वाला देता है वन, और ये जो बीच वाला है ना ये देता है टोटल एट, और ये ओवरऑल जो देता है ये आपको देता है twenty seven, three, three cube, three square into three, three cube, ये two square into two eight आएगा। आप देखो टॉप की बात करेंगे तो टॉप होगा केवल वन, यहाँ की बात करेंगे तो ये टोटल आठ है तो ये सेवन हुआ, यहाँ की बात करेंगे पूरे की बात करेंगे तो टोटल ट्वेंटी सेवन है, तो ये इतना पोर्शन क्या हुआ नाइनटीन, तो वन सेवन नाइनटीन का रेशियो बनेगा। ये बहुत आसान है और स्टैंडर्ड सवाल, इसमें किसी को कोई दिक्कत।